आज मैं आपसे सेर करने वाली हूं एक हूं मेड रेमेडी जो आपके स्किन के सारे प्रॉब्लम्स को दूर करेगी डल स्कीन, डाक सकल, डाक स्पॉर्स, पिंग्मेंटेशन, धाक धब्बे और संटैन गाइस हमें चाहिए वन टी स्पॉन ऑफ बेसन, बेसन हमारे स्किन के संटैन को रिमूफ करेगा और फिर हम हाफ स्पॉन ऑफ हनी अड़ करेंगे, हनी हमारे स्किन को मॉस्टराइजिंग करता है और हमारे फोर्स को ओपिन करने में हेल्प करता है देन हम एड़ करेंगे मिल्क, तू टेबल स्पून ओफ मिल्क, गाइस हमें इसका धान रखना है कि मिल्क रॉव मिल्क होना चाहिए कच्चा दूर होना चाहिए हमें इसे उबालना नहीं है, बिकज रॉव मिल्क हमारे स्किन में क्लींगर की तहा काम करता है और हमें नैचु इसमें हमें 2 टेबल स्पून ओफ राइस फ्लॉर मिलाना है, राइस फ्लॉर से हमारे स्किन को ब्राइटनिग करेगा और हमारे एक्णी पिग्नेटेशन स्पॉर्स को दूर करेगा और ये हमारे डाग सकल्स को भी दूर करेगा लेमन जूस, हमें लेमन जूस हाफ टीजपून लेना है, लेमन जूस हमारे स्किन को लाइटनिंग करेगा, बिकाज इसमें हाई कंसंट्रेशन आफ विटैमिन C है, लास्ट वन इस कस्तूरी हल्दी, गाइस कस्तूरी हल्दी मैं दो चुटकी डालूंगी, ओके, देन हम ये अच्छे से मिक्स करगे, देखिये मैंने इस रेमेडी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, और हम अपने फेस को पानी या फेष्वास से वॉस कर लेंगे, इसे लगाने से पहले, गाज रोज skept को अपने फेस और नैक में अच्छे से अपलाई है, 10-20 मिनिट के लिए आप इसे छोड़ दे आफ्टर 20 मिनिट्स यह सूप जाएगा तो आप इसे थंडे पानी से धोले गाइस इसे आफ वीक में 4 डेज अप्लाई करेंगे तो आपके स्किन के सारे प्रॉब्लम्स दूर हो जाएगा फ्रेंड्स आपको यह फेस मास अच्छा लगा हो तो हिट दी लाइक बटन, शेर विट यूर फ्रेंड्स, ब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस दी बेल आइकन